27 जून के दिन रशियन मिलिट्री ऑफ डिफेंस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से कुछ ऐसे तथ्य प्रकाशित किए जिनको लेकर आज पूरी दुनिया में हड़कंप मचा हुआ है। russia ने दावे के साथ कहा है कि यूएस एक लैब मॉडिफाइड वायरस के माध्यम से दुनिया के अंदर महामारी फैलाने का प्रयास कर रहा है, जिसका नाम है H5N1 यानी बर्ड फ्लू। वही बर्ड फ्लू जो कि वर्तमान दुनिया के अंदर तेजी से फैल रहा है एवं जिसका कोई भी इलाज नहीं है। परंतु जब आप पूरे सच को सुनेंगे तब आपके रातों की नींद उड़ जाएगी।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
वर्तमान के समय पर दुनिया के अंदर एक बड़े फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का तैयारी हो रहा है, जिसके माध्यम से मनुष्यों को कीड़े मकोड़ों की तरह मरवा दिया जाएगा। यह हमला एक अदृश्य अस्त्र से होगा जिसको कि Biological Weapon कहा जाता है। प्लानिंग है एक और महामारी को फैलाने का, जिसका गुनहगार russia एवं चाइना को बनाया जाएगा। 27 जून के दिन रशियन मिलिट्री ऑफ डिफेंस ने एक हाई लेवल प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया था, जिसका चर्चा आज पूरे दुनिया में हो रहा है। russia ने तथ्य एवं प्रमाणों के आधार पर यह दावा किया है कि यूएस अत्यंत गुप्त तरीके से यूक्रेन के अंदर अनेकों बायोलैब्स को चला रहा था, जिन बायोलैब्स में वायरस को मॉडिफाई करके उसे एक Biological Weapon बनाने का प्रयास किया जा रहा था। अब जब russia ने यूक्रेन को तबाह कर दिया है तो यूएस ने उन बायोलैब्स को अफ्रीका के देशों में स्थानांतरित कर दिया है। परंतु रशियन इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट को कुछ ऐसे डॉक्यूमेंट्स मिले हैं जिनमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि avianflu जैसे खतरनाक बीमारी को इन्हीं लैब्स में मॉडिफाई करके बनाया गया है एवं जल्द ही इसे पूरी दुनिया में फैला दिया जाएगा, जिसके कारण एक और महामारी का आरंभ हो जाएगा, जिसका आरोप russia एवं चाइना पर लगा दिया जाएगा। इस avianflu को बर्ड फ्लू भी कहा जाता है, जो कि आज दुनिया के अनेकों देशों में तेजी से फैलते जा रहा है और जिसको लेकर वैज्ञानिकों ने पहले से ही चेतावनी जारी करके कह दिया है कि यह बीमारी महामारी का रूप लेने वाला है। पर किसी निष्कर्ष पर पहुंचने से पूर्व हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि युग का नाम कलयुग है, जहां छल, असत्य एवं अधर्म का राज है। ऐसा मैं इसीलिए कह रहा हूं क्योंकि मुझे कुछ ऐसे तथ्य मिले हैं जो आपको केवल कंफ्यूज ही नहीं बल्कि हैरान भी कर देंगे। US Center for Disease Control and Prevention के द्वारा प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार यूनाइटेड स्टेट्स के सभी 50 राज्यों में बर्ड फ्लू चिंताजनक स्तर पर फैल चुका है। करोड़ों की संख्या में गाय, भेड़, बकरी, मुर्गी, बतख, ईमू, जंगली जानवर एवं पक्षी, यहाँ तक कि कुछ मनुष्य भी इसका शिकार बन चुके हैं। केवल यूएस ही नहीं बल्कि यूरोप के अनेकों देशों में भी ये बर्ड फ्लू तेजी से फैलते जा रहा है। यूएस एवं यूरोप के बाद ये बीमारी जहां सबसे अधिक फैल रहा है वो है russia एवं चाइना, और यही बात सबसे अधिक कंफ्यूजिंग है क्योंकि पक्ष एवं विपक्ष दोनों ही इस बीमारी का शिकार बन चुके हैं। इससे भी अधिक हैरानी की बात यह है कि इसी जून के महीने में प्रसिद्ध न्यूज एजेंसी रॉयटर्स के द्वारा प्रकाशित एक रिपोर्ट में कहा गया है कि European union 40 million avianflu vaccine का ऑर्डर देने जा रहा है, जिनके माध्यम से यूरोप के 15 देशों के लोगों को इस खतरनाक बीमारी से बचाया जाएगा। परंतु भारत के एम्स द्वारा स्पष्ट रूप से कहा गया है कि मनुष्यों के लिए avianflu का कोई वैक्सीन नहीं है और जो अन्य इन्फ्लुएंजा वायरस के वैक्सीन हैं उनका असर avianflu पर नहीं होता है। यदि वैक्सीन है ही नहीं तो भला यूरोपियन यूनियन इनका ऑर्डर कैसे दे रहा है? यानी डाल में काला नहीं, पूरा का पूरा डाल ही काला है। 40 मिलियन avianflu के वैक्सीन का ऑर्डर सीएसएल सेक्यूरस नामक कंपनी को मिला है। ये कंपनी दुनिया के सबसे लार्जेस्ट वैक्सीन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज में से एक है, जो कि स्पेशली इन्फ्लुएंजा वाले वैक्सीन्स बनाता है। और आप इसे संयोग समझे या फिर कुछ और, avianflu एक इन्फ्लुएंजा वायरस है एवं यही सीएसएल नामक कंपनी यूक्रेन में एक सीक्रेट बायोलैब का संचालन भी करता है, जो कि अब अफ्रीका में शिफ्ट हो चुका है। केवल यही एक कंपनी नहीं है, बल्कि बाइडेन चाचा का खुद का भी एक कंपनी है जो यूक्रेन में ऐसे अनेकों सीक्रेट बायोलैब्स को चला रहा था, पर अब युद्ध के कारण उन्हें अफ्रीका में शिफ्ट किया जा रहा है। आप में से अनेकों सदस्य इससे अनजान होंगे कि avianflu को बर्ड फ्लू इसीलिए कहा जाता है क्योंकि ये बीमारी केवल और केवल पक्षियों में ही पाया जाता था, परंतु आज ये बीमारी पक्षियों के अलावा डॉल्फिन, सील, बाघ, शेर, हिरन, बंदर, गाय, बकरी, यहाँ तक कि कुछ कुछ स्थानों पर मछलियों में भी पाया गया है। 2021 से पूर्व इस बीमारी का ह्यूमन ट्रांसमिशन पॉसिबिलिटी 0% था, परंतु आज 2024 में अनेकों मनुष्य इसका शिकार बन चुके हैं। ये तथ्य पर्याप्त है इसे प्रमाणित करने के लिए कि इस avianflu को लैब में ही मॉडिफाई किया गया है और अब इसे दुनिया भर में फैलाया जा रहा है ताकि अपने आप ही और अधिक विकसित होकर संसार में मृत्यु का तांडव मचा सके, ठीक वैसे ही जैसे कोरोना ने मचाया था। Bhavishya Malika में संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि तृतीय विश्व युद्ध में ऐसे ऐसे अस्त्रों का प्रयोग किया जाएगा जिनको मनुष्यों ने कभी देखा भी नहीं होगा एवं विनाश का स्तर इतना व्यापक होगा जिसका कल्पना किसी ने नहीं किया होगा, और आज इसका सत्यता हम सबके सामने है। गुरुदेव यहीं पर ही नहीं रुके, बल्कि उन्होंने ये भी कह दिया था कि 24 अंक में अचिन्हा व्याधि यानी अनजान बीमारी दुनिया भर में फैल जाएगा, जिसके कारण असंख्य जीवन चले जाएंगे। आज इस avianflu के कारण लाखों नहीं करोड़ों की संख्या में जीव जंतु मारे जा चुके हैं, बल्कि परिस्थिति इतना भयंकर है कि कुछ-कुछ प्रजाति तो इस बीमारी के कारण विलुप्त होने भी जा रहे हैं।
आप सबने इल्यूमिनाटी ग्रुप का नाम अवश्य सुना होगा, जिनके विषय में मैंने अपने पुराने वीडियोस में अत्यंत विस्तार से चर्चा किया था। यदि एक लाइन में कहूं तो इल्यूमिनाटी वही संस्था है जो कि संपूर्ण विश्व को नियंत्रित करता है और इस संस्था का सबसे मुख्य एजेंडा है पॉपुलेशन कंट्रोल, यानी जनसंख्या नियंत्रण, जिसके तहत युद्ध, आपदा एवं महामारी के माध्यम से असंख्य मनुष्यों को मार दिया जाएगा। क्या आज ये सब नहीं हो रहा? इसीलिए तो कहता हूँ, युग का नाम कलयुग है, जहाँ ऐसी ऐसी घटनाएं होंगी जिनका कल्पना इंद्र चंद्र ने भी नहीं किया होगा। इन कॉन्स्पिरेसी थियोरीज के विषय में साधारण लोगों को कुछ भी पता नहीं है, वो तो अपने तेल नमक के संसार में व्यस्त हैं, इससे अनजान कि उनका पहला शिकार यही साधारण लोग ही बनने वाले हैं। क्या आप बता सकते हैं कि बाइडेन परिवार का कौन सा सदस्य पहले यूक्रेन और अब अफ्रीका में बने यूएस के सीक्रेट बायोलैब्स को फंडिंग देता है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के अध्याय में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि नॉर्थ कोरिया आखिरी बार कौन से साल में युद्ध लड़ा था। सही उत्तर है 1950 से 1953। विजेता है योग फॉर ऑल 21। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब एवं फॉलो करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय जगन्नाथ, जय पंचसखा, जय हिंद।